मैं कुछ-कुछ पुराने खयालों की हो। जो सुबह उठकर सबसे पहले इश्वर के दर्षन करती हूँ, उनके चरणों में बन्दन करती हुआ। फिर मातापिता की तस्वियर के सामने जा के नकमस्थक होती हूँ और उनका आशिरवाद लेती हूँ. हाँ, मैं कुछ-कुछ पुराने खयालों की हूँ, बड़ों से वैस करना मुझे पसंद नहीं, उनकी बातों को ध्यान से सुनती हूँ, अगर कोई बात अच्छी नहीं लगती है, तो उन्हें बाद में बैठ कर समझाती हूँ, पर बेवज़ा जगड़ा करना मुझे पसंद हाँ, मैं कुछ-कुछ पुराने खयालों की हूँ, शराब पीना मुझे पसंद नहीं, नशे की गुलां होना मुझे पसंद नहीं, शराब पीना नए खालात का प्रतीक नहीं, मैं भी नए विचारों की हूँ, बेटे-बेटी में कोई फर्क नहीं करती हूँ, लेकिन आदी कि रात तक उनका बाहर घुनना मुझे पसंद नहीं है। हाँ, मैं कुछ-कुछ पुरानिक खया लगी हूँ। शुद मैं बच्चों को पढ़ाने में कोई दिक्तत नहीं। लेकिन बच्चमन से उन्हें अपनी सीमाये सिखानी होगी। आदुनिक्ता के नाम पर फूरबन मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। दिखावा, नशे की इलत इस सबसे हमें कोसो दूर होना चाहिए। आदुनिक्ता होनी चाहिए विचारों में, एक दुसरी का सम्मान करने में, समानता में, हाँ, मैं कुछ-कुछ पुराने का याना की हूँ। बेट्यों को आगे पढ़ाने में, उनके परों को पढ़ान देने में, उनके सपनों को साकार करने में, मैं हर कदम उनके साथ हूँ, उनकी हम सखी बनकर चलती हूँ नर और नारी की समानता इस होड में में शामिल नहीं, क्योंकि नर नर है, नारी नारी है, दोनों का अपना एक व्यक्तित्वा है, फिर दोनों में ये क्यों पुलजन है, दोनों क्यों इस पर चगड़ते हैं, हाँ, मैं कुछ-कुछ उतरा नहीं खया लगी हूँ लेक इन डिलेशन मुझे समझ में नहीं आता, आदुनिक्ता के नाम पर परमपणाओं से भागना ये कैसी हिम्मत है, बीवा करना और उन जिम्मेदारियों को निभाना, ये हमारा धर्म है, हमारा कर्तव है, थोड़ी छोटी छोटी बातों पर तलाक लेना, ये कौन सी बात शेहन शिल्ता और त्याग ही तो आदार्शिला होती है घर की, और फिर बच्चों के बारे में तो सोचिये, उनका क्या होगा, हाँ कोई बड़ी बात हो तो बात अलग है, वर्दा मैं इसकी हिमायती नहीं, घर को संभाले रखना हमारी जिम्मेदारी है, हाँ मैं कुछ-कु कराने खयालात के, दादिया और नानिया हम से ज्यादा खुश रहती थी, तनाव रहित जीवन जीती थी, घर में रहते हुए भी सब को अपने त्याग से बाद्ले रखती थी, परिवार को संभाले रखती थी, हाँ उनका भी सामाजिक और धार्मिक दायरा होता था, वो भी बाहर आती जाती थी, लेकिन खुब प्रेम से अपने जीवन को जीती थी, और हम आजकल घर, बाहर, दोनों दुनिया संबालने के साथ सा सुन्दर दिखने की होड में, अब सर सब कुछ होते हुए भी तनाव में रहती है, क्योंने कुछ नया, कुछ पुराना अपना लें, इस तनाव को कहीं छोड़ दें, रिष्टों में मधूरता घोलें, हर पल को आनन से जीए, हां, मैं कुछ-कुछ पुराने खयारों की हूँ, मैं भी आज़ने विचारों की हूँ, नए विचारों की हूँ, लेकिन इसके साथ साथ अपने परिवार को भी साथ लेकर चलती अपने मैं को बचाये रखती हूँ, और हम बना कर रखती हूँ, बस थोड़ी से शहेंशिलता और खुशियां ही खुशियां, हां, मैं कुछ-कुछ पुराने खयालों की हूँ, मेरे इन खयालों को आप भी अपना लीजिए, देखिए आपकी जिन्दिगी में खुशियां ह खुशियां फट जाएंगे, हां, मैं कुछ पुराने खयालों की और कुछ आदने खयालों की भी हूँ